अपने घोषणा पत्र को संकल्प पत्र के नाम से जारी किया। एक एक शब्द पर गौर रखिए। छत्तीसगढ़ के लिए मोदी की गारंटी से बताया गया है। सबसे बड़ा ऐलान इकतीस सौ रुपए के हिसाब से, इकतीस सौ रुपए के हिसाब से धान की खरीदी, और वो भी इक्कीस क्विंटल प्रति एकड़। ये तस्वीरें उसी वक्त की, कुछ देर पहले की। डॉक्टर raman singh आपको नजर आ रहे होंगे। रायपुर के कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में BJP का घोषणा पत्र जारी। गारंटी दी जा रही है पांच साल में एक भी घोटाला नहीं होगा, और घोटालों के आरोप लगाए जा रहे हैं कांग्रेस पर। सहयोगी युगल हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सीधा युगल के पास आपको लिए चलेंगे। युगल, तमाम योजनाओं का जिक्र, एक एक शब्द पर पूरा फोकस मोदी का गारंटी पत्र से बताया गया। छत्तीसगढ़ के लिए गारंटी। मार्के की बात यह कि इकतीस सौ रुपए में इक्कीस जी जो मार्के की बात, वो धान खरीदी योजना जो असर करेगी और सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहेगी। जी
बिल्कुल ललित, आप सही कह रहे हैं। जिस तरह से इंतजार था BJP के घोषणा पत्र कर, का, खास करके BJP को, और उसके बाद इस तरह से जो घोषणा पत्र आया है, बिल्कुल इसमें कई लोक लुभावन जो गारंटी है वो दी गई है। धान खरीदी को लेकर के जो इकतीस सौ रुपये जो तय किए गए हैं, और साथ ही साथ गरीब जो परिवार की जो महिलाएं हैं उन्हें पाँच सौ रुपये में सिलेंडर देने की बात की गई है। और इसके अलावा जिस तरह से प्रधानमंत्री आवास को लेकर के छत्तीसगढ़ में बड़ी राजनीति होती रही, आरोप लगाए गए कि सरकार ने भेजा है, राज्य सरकार ने उनके छत छीन लिए हैं। तो पहले कैबिनेट की जब बैठक होगी तो उन कैबिनेट की बैठक में सबसे बड़ी बात यह है कि पहले ही 18 लाख परिवार जो है उन्हें जो आवास देने की जो गारंटी है वो दी गई है। इसके अलावा महिला सुरक्षा को लेकर के जिस तरह के छत्तीसगढ़ में लगातार बवाल मचा रहा, सदन से लेकर सड़क तक हंगामा हुआ ललित, और इसके गवाह हर कोई है कि सदन कई बार ठप हुआ, तो उनको लेकर के जो पिंक थाने की स्थापना की गई है, महिला सुरक्षा, तमाम ऐसे प्रमुख जो वादे किए गए हैं, गारंटी दिया गया है। और चूंकि इसके अलावा चाहे वो वनोपज की खरीदी हो, इसके साथ ही साथ अन्य जो सुरक्षा है, रेडी टू ईट को लेकर के लगातार BJP आरोप लगाती रही है राज्य सरकार पर कि महिलाओं को जो मध्याह्न भोजन है और उन्हें छीना गया है, जो महिलाओं को स्व सहायता समिति को काम दिया गया था BJP द्वारा, उन काम को छीन लिया गया है, तो उन्हें काम देने की फिर से सभी महिला स्व सहायता समूह को काम देने की बात की गई है। स्नातकोत्तर स्तर तक की जो शिक्षा है उसके लिए कहा गया है कि छात्राओं को मुफ्त में स्ना, स्ना, जो स्नातकोत्तर तक की शिक्षा है वो प्रदान की जाएगी। स्कूल में मध्याह्न भोजन का जिक्र आया है, गुणवत्ता के साथ साथ उन्हें अब लंच जो नाश्ता भी स्कूलों में छात्र छात्राओं को मिलेगा। तो इस तरह से तमाम ऐसे वादे हैं जैसे गारंटी।
बिल्कुल युगल, मैं मैं आपके पास भी आऊंगा।
तकरीबन उनचास पेज हैं इस पूरे घोषणा पत्र को मैं देख पा रहा हूं। हमारे साथ हमारे सहयोगी आकाश भी जुड़े हुए हैं, उनके पास भी हम आपको लिए चलेंगे। युगल लगातार इसे डिकोड कर रहे हैं और युगल के पास भी हम सवाल लेंगे। बहुत मार्के की बात यह कि उनचास पेज जो इस पूरे घोषणा पत्र के हैं, हर पेज ये दोहराता है कि मोदी की गारंटी, हर पेज ये दोहराता है कि भाजपा ने बनाया, भाजपा ही संवारेगी। भाजपा के शासनकाल में ही छत्तीसगढ़ का गठन हुआ था साल 2000 में, अटल जी की सरकार के टाइम। हर पेज पर इस बात का जिक्र जरूर है, मोदी की गारंटी और भाजपा ने बनाया है, भाजपा ही संवारेगी। जिस तरह से युगल भी जानकारी दे रहे हैं, वादों को इस तरह से कस्टमाइज किया गया, ऐसा लग रहा है कि बघेल साहब, उन्हीं के पास ही जिम्मेदारी थी मेरा ख्याल है युगल, बड़ी मेहनत उन्होंने की, उनका संबोधन भी हमने सुना। जी।
देखिए, बिल्कुल ये कहा जा सकता है कि इसी तरह की उम्मीदें bjp bjp के जो लोग थे, पदाधिकारी थे, उन्हें थी कि इस तरह के एक ऐसा घोषणा पत्र आएगा जिसके बूते पर वो सत्ता में वापसी हो सकेंगे। और जिस तरह से जो आपने जिक्र किया है उनचास पन्ने का, तो एक बड़ा घोषणा पत्र है, बड़ा गारंटी है। और उन्हीं गारंटी के जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब कांकेर में कल आए थे तो उन्होंने दिल को छूने वाली कई बात और सीधा आम जनता से, आम कार्यकर्ता से कनेक्ट होने की बात जो संदेश उन्होंने दिया है। और उन्होंने मंच से यह भी कहा था कि उनकी बातें पहुंचाएं अपने परिवार तक, रिश्तेदार तक, और उनकी जो बातें हैं वो पहुंचाएं। तो ये कहा जा सकता है कि एक ऐसा वादा, एक ऐसा घोषणा पत्र बनाया गया है जिसके हर वर्ग को छूने का प्रयास किया गया है।
हाँ हाँ
और अगर जैसे ही आ, सत्ता में bjp आती है तो क्या करेंगे, क्या नहीं कर पाएंगे, तमाम चीजों का जिक्र किया गया है। तो ये कहा जा सकता है ललित, bjp का ये गारंटी आने वाले।
हाँ, इस बात का संकल्प लिया गया है कि पांच साल कोई घोटाला नहीं होगा। घोटालों को लेकर हमलावर भी है bjp. मैं आऊंगा आपके पास, आकाश भी हमारे साथ बने हुए हैं, आकाश के पास लिए चलेंगे। आकाश, क्या कुछ अपडेट इस घोषणा पत्र से जुड़ा हुआ, आ, क्या कोई रिएक्शन मिल पाया आपको, औपचारिक अनौपचारिक? जी आकाश। चलिए, आकाश से संपर्क नहीं हो पा रहा है, आकाश का विस्तार दरअसल इतना है। खैर, युगल हमारे साथ लगातार बने हुए। छत्तीसगढ़ के लिए मोदी की गारंटी 2023, ये इसका फ्रंट पेज है इस घोषणा पत्र का। ये अपने आप में आ, आ, कई बड़ी बातों की तरफ इशारा करता है। संयोजक इसके पूरे विजय बघेल थे, इसी वजह से मैंने उनका भी जिक्र किया। और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को चुनौती देने के लिए पाटन से इन्हें उतारा गया है। विषय सूची पूरी एक गारंटी है। और उसके बाद वादों की जो फहरिस्त शुरू होती है, एक लाख सरकारी नौकरियों का वादा, पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर, युगल लगातार बने हुए। युगल, ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस के बड़े ऐलान से एक कदम जान, आगे जाने की कोशिश भी हुई है, चाहे धान खरीद की बात कर ली जाए, गैस सिलेंडर की बात कर ली जाए, आ, ये कोशिश जरूर हुई है। युगल।
जी बिल्कुल ललित, देखिए यही वजह है कि घोषणा पत्र बनाने में, उन्हें जारी करने में शायद राजनीतिक दल है थोड़ी विलंब करते हैं कि उनके क्या वादे हैं, उनके क्या मैनिफेस्टो हैं, उसके बाद नहले पर दहला कैसे मारा जाए, ये अमूमन सभी जो राजनीतिक दल हैं वो इंतजार करते हैं, क्योंकि एक लंबी फहरिस्त है, लंबी गारंटी है, तो इसलिए कहा जा सकता है कि उन्होंने वादा किया है कि रानी दुर्गावती योजना के तहत डेढ़ लाख रुपए हैं उसकी सहायता है वो बीपीएल वर्ग की जो बालिकाओं हैं उनके लिए दिया जाएगा। और साथ ही साथ ये है कि प्रदेश के शिल्पकारों के लिए भी पौनी पसारी योजना का उसका विस्तार किया जाएगा, ये भी उन्होंने जिक्र किया है। अटल पेंशन योजना की बात उन्होंने कही है, बाल केंद्र निर्माण की बात उन्होंने कही है, और गरीब श्रेणी के सभी जो छात्र हैं, इंजीनियरिंग जो चिकित्सक हैं, उसे पचास प्रतिशत तक की छात्रवृत्ति प्रदान करने की बात कही गई है। तो ये मैनिफेस्टो जो जारी हुआ है BJP का, ये जो गारंटी ललित जारी हुआ है, उसमें हर वर्ग को, चाहे वो बालिका हो, चाहे छात्र हो, किसान हो, चाहे वो तेंदुपत्ता संग्राहक हैं, वनवासी भाई हैं, तमाम लोगों को छूने का प्रयास किया गया है।
हम्म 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 हाँ हाँ।
एक ऐसा मैनिफेस्टो जो हर वर्ग से होकर गुजरेगा, तो स्वाभाविक तौर पर कहा जा सकता है BJP का एक आकर्षक गारंटी कार्ड इसे कह सकते।
हाँ। हाँ, विजय बघेल इसका जी, विजय बघेल दरअसल इसका जिक्र भी कर रहे थे कि हमने लोगों से चर्चा की है और इस घोषणा पत्र में, जिसे संकल्प पत्र मोदी की गारंटी BJP बता रही है, उन्होंने ये साफ कहा था कि आ, हर वर्ग की एक झलक मिलेगी क्योंकि हमने हर वर्ग से चर्चा की है। युगल लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। संकल्प पत्र आपके सामने News18 ने खोल के रखा हुआ है, इसे और डिकोड करेंगे तमाम पहलुओं के, आ, तमाम पहलुओं को देखते हुए, पॉलिटिकल पहलुओं को देखते हुए। ब्रेक ले लेते हैं।